Welcome to my channel My Passion Teaching. तो आज हम स्टार्ट करेंगे chapter number two, that is polynomials. So what is polynomials? Polynomials क्या होते हैं? हिंदी में हम इनको बोलते हैं बहुपद। ठीक है, तो बहु मतलब जैसे हिंदी में होता है एक वचन और बहुवचन, तो वैसे ही बहु मतलब बहुत सारे, पद मतलब टुकड़े, तो एक से ज़्यादा टुकड़े यानी कि बहुत सारे टुकड़े जो होते हैं, जब हम टर्म्स लिखते हैं, जैसे for example five x plus three हमने लिखा, तो इसमें एक ये है पार्ट, एक ये पार्ट है। ठीक है, this is polynomial, this is our polynomial. For और भी आप एग्जांपल ले सकते हो, nine x square plus five y, five x plus three, this is also polynomial. एक से ज़्यादा टुकड़े। मेनली जो पॉलिनोमियल हैं आपके वो प्लस, जब पार्ट्स में होते हैं प्लस और माइनस को दर्शाते हैं। जैसे अगर आप नाइन एक्स माइनस थ्री लिखें, ये भी पॉलिनोमियल है आपका। फाइव एक्स प्लस थ्री हम लिखें, ये भी आपका एक पॉलिनोमियल है। मतलब ये जो पार्ट्स हम कर रहे हैं वो माइनस और प्लस के थ्रू ही हो रहे हैं, दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहे हैं, दो पार्ट्स दिख रहे हैं आपको polynomials. What is three here? Three is constant term. जो थ्री आप चाहे यहाँ इस यहाँ देख लो, अपनी कॉपी पे लिख लो, ये कहीं और जाके पढ़ो वो थ्री ही होगा, किसी और कंट्री में पढ़ लो जाके वो थ्री है, थ्री ही रहेगा वहां जाके भी। That is constant term, वो चेंज नहीं होगी। ठीक है, three is here constant term. Now what is x? X is our variable. Variable आपने बहुत सारी वैल्यू सुनी होगी कि इस क्वेश्चन में एक्स की वैल्यू वन आ रही है, इसमें टू आ रही है, इसमें थ्री आ रही है। तो एक्स जो है वो वेरी करता है, वेरी से ही आपको समझ आ रहा है, वेरी मतलब वो चेंज कर रहा है, फ्लक्चुएट कर रहा है अपनी वैल्यू को, कभी कुछ और आ रहा है एक्स, अलग अलग कंडीशन पे एक्स की वैल्यू डिफर कर रही है, that is variable. ठीक है, वेरिएबल्स हो गए, ये कांस्टेंट टर्म हो गए। अब मेनली Polynomials में होता क्या क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल टर्म्स होंगी, ये टर्म्स हैं आपके पास। अब टर्म्स में क्या क्या है आपके पास? कांस्टेंट चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे भी थ्री है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे मतलब कुछ और भी हो सकता है। कांस्टेंट टर्म्स होंगी, वेरिएबल्स होंगे जिनकी वैल्यू वेरी करेगी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। ठीक है, अब वेरिएबल्स भी होंगे। अब एक चीज़ और है जो इनकी, अब आप मेनली है डिग्री। What is degree? ये भी आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है। डिग्री क्या होती है? जो हाईएस्ट, ये जो पॉलिनोमियल है, मान लो आपके पास पॉलिनोमियल है p x is equal to three x square plus four x plus nine, जो जो हाई एक्स की जो हाईएस्ट पावर होती है उसको हम बोलते हैं डिग्री। यहाँ पे डिग्री है टू। ठीक है, तो ये डिग्री जो होगी ये हमेशा ही नॉन नेगेटिव होगी, ये माइनस कभी नहीं होगी। अगर माइनस लिखा भी होगा तो वो डिग्री काउंट नहीं होगी। ठीक है, हमेशा इसमें नॉन नेगेटिव डिग्रीज आएंगी और ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखे होंगे मैक्सिमम। देखो अब यहाँ पे या तो ये डिक्रीजिंग फॉर्म में होंगे या इंक्रीजिंग में, अकॉर्डिंग टू डिग्री। यहाँ पे डिग्री टू है, यहाँ वन है और यहाँ पे जीरो है। या फिर हम इसको उल्टा लिख सकते हैं nine plus four x plus three x square. या तो इस फॉर्म में लिखे होंगे या इस फॉर्म में, एक स्टैंडर्ड फॉर्म होगी इनकी। इन सबको मिला के हमारे पास बनता है एक पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल में ये चीज़ें होती हैं, टर्म्स, उनमें कांस्टेंट टर्म्स भी होंगी, वेरिएबल्स होंगे, और जो उनकी डिग्री होगी वो हमेशा नॉन नेगेटिव होगी, नेगेटिव नहीं आएंगी और एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखे होंगे। ठीक है, now this is our definition about polynomial. That is, ये हमारी जनरल फॉर्म होती है Polynomials की, इसमें ए बी सी कुछ भी हो सकते हैं, that is constant numbers हैं। ठीक है, so a x square plus b x plus c is a polynomial where a b c are real numbers. Real number का कॉन्सेप्ट हमने पिछले चैप्टर में क्लियरली पढ़ लिया, what is real numbers. ठीक है, and all the exponent of x are non negative integer. Exponents जो होते हैं उनको जो डिग्री है उसको हम एक्सपोनेंट भी बोलते हैं। जो आपकी डिग्री आती है वो हमेशा नॉन नेगेटिव ही आती है, जो मैंने आपको अभी बताया। अब हम इनको डिवाइड करते हैं, Polynomials के भी आगे पार्ट होते हैं। जैसे अब आपके पास है अकॉर्डिंग टू टर्म्स, कितने टर्म्स इंक्लूड है Polynomials में। ठीक है, फर्स्ट है monomial, that is two x, twenty one, five x square, minus six x, y square, कुछ भी हो सकते हैं, वो हम बोलते हैं मोनोमियल। ठीक है, बाइनोमियल्स, बाइनोमियल्स जिसमें दो पार्ट्स हैं, ऑब्वियसली वाई का मतलब होता है टू, that is दो पार्ट हैं इसके भी, इसके भी दो पार्ट्स हैं, y, y raise to thirty plus nine. Last है ट्राइनोमियल्स, जिसमें तीन पार्ट में ही डिवाइड हो, तीन टर्म्स होंगी, होंगी इसमें। ट्राई, ट्राई से देखने में पता लग रहा है कि तीन है, that is ये यहाँ पे देख लो, ये एक दो और ये तीन। ठीक है, ये टर्म्स के अकॉर्डिंग हमने इसको डिवाइड कर लिया। Now according to, अब हम इसको एक और टाइप में डिवाइड करते हैं according to degree and exponent. इसमें भी टाइप होते हैं linear polynomial, quadratic polynomial and cubic polynomial. ठीक है, लीनियर पॉलिनोमियल क्या होंगे, जिनमें डिग्री जो होगी इनकी, जो हमारे पास वेरिएबल्स हैं उनकी डिग्री जो होगी वन होगी। ठीक है, उनकी डिग्री वन से ज़्यादा नहीं होगी। यहाँ पे देख लो इसकी डिग्री वन है, इसकी भी डिग्री वन है। अब क्वाड्रेटिक Polynomials में आप देख लो इसकी डिग्री कितनी है, x हमारा वेरिएबल है, उसकी डिग्री हाईएस्ट डिग्री देखनी है आपने। ठीक है, that is to, तो यहाँ पे क्वाड्रेटिक हो गया वो, that is polynomial of degree two is called quadratic polynomial. Okay, cubic polynomial के केस में क्या होता है, जहां पे हाईएस्ट डिग्री, अब ऐसा नहीं कि आपने यहाँ पे देखो टू भी है, यहाँ पे डिग्री इसकी जीरो है, लेकिन आपने देखनी है सबसे हाईएस्ट कितनी है, तो इसमें हाईएस्ट डिग्री है आपकी three, that is cubic polynomial. Okay, A polynomial of degree three is called cubic polynomial. ये कुछ एग्जांपल्स मैंने लिखे हैं इसमें, देखो इसमें हाईएस्ट डिग्री थ्री है तो ये क्यूबिक पॉलिनोमियल हो गया। तो इस टाइप में Polynomials हैं और इनके टाइप्स हैं अकॉर्डिंग टू टर्म्स और उसमें डिग्री क्या है, ठीक है। Now the next concept is zeros of polynomial. Zeros वो होते हैं हल, हल हम इसको बोल सकते हैं जो हम हल करेंगे पॉलिनोमियल को हम सॉल्व करेंगे। That is, अगर हम कोई एग्जांपल लें, जैसे पॉलिनोमियल हमने ले ली p x is equal to x minus four, हमने पॉलिनोमियल ले ली। ये हमारी कौन सी पॉलिनोमियल है, ये लीनियर पॉलिनोमियल, क्योंकि इसमें डिग्री जो है आपकी वन है। अकॉर्डिंग टू टर्म्स कौन सी पॉलिनोमियल है ये, that is our binomial polynomial. Okay, now this is our question. अगर मैं यहाँ पे x की वैल्यू फोर पुट करूं, four minus four that is equal to zero, इसका मतलब है फोर हमने जो यहाँ पुट किया, four is zero of this polynomial, ठीक है। फोर इसकी जीरो है, इनकी इस, इस जो पॉलिनोमियल है आपका इसको ये सेटिस्फाई कर रही है। मतलब ऐसा कोई, ऐसी कोई कांस्टेंट टर्म जो आपकी पॉलिनोमियल को सेटिस्फाई करके आपका आंसर जो है वो जीरो आ जाए, उसको हम बोलेंगे आपकी जीरो, जीरो ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है। Now what about graphical representation. अगर हम इसी पॉलिनोमियल को एक ग्राफ में लिखना बनाना चाहें तो आप कैसे बना सकते हो। x और पी एक्स की वैल्यू मैंने यहाँ ली हुई है पॉलिनोमियल। अगर मैं इसकी वैल्यू, x की वैल्यू अगर मैं जीरो लेती हूँ तो पी एक्स कितना आ रहा है आपके पास, अगर मैं यहाँ जीरो पुट कर रही हूँ x की जगह, सो पी एक्स should be क्या होना चाहिए, zero minus four that is minus four, ठीक है, माइनस फोर आपका आंसर आ रहा है। अगर यहाँ पे मैं x की वैल्यू जो है यहाँ पे मैं फोर पुट कर रही हूँ तो आपके पास क्या आया था, zero. So this is our start of a graph. ये x axis हो गई, ये y axis हो गई। अब आपको मतलब पी एक्स, मैंने यहाँ पे वाई एक्सिस नहीं लिखा है, उसकी जगह मैंने पी एक्स लिखा हुआ है, इसको आप वाई भी लिख सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर यहाँ पे वाई दिया होता तो मैंने यहाँ पी एक्स लिया तो मैंने according to x to P x के ऊपर ग्राफ बन रहा है। So this is zero, one, two, three, four, minus one, minus two, minus three, minus four, ऐसे कुछ होगा नीचे तक सो ऑन। एक्सिस को कितनी, कहाँ पे कितनी बार इंटरसेक्ट किया एक्स एक्सिस को, that is one time. तो हमारे पास इसके अकॉर्डिंग एक हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं, जो हमारे लीनियर Polynomials होते हैं लीनियर पॉलिनोमियल जो होते हैं उनके मैक्सिमम सॉल्यूशन जो आपके पास आएगा वन आएगा या तो जीरो आएगा, या तो एक आएगा या तो जीरो आएगा, ठीक है। आप चाहे कोई भी ट्राई कर लो, आपका लीनियर पॉलिनोमियल कोई भी आप ले लो, आपके पास एक लाइन आएगी, चाहे वो यहाँ से आए चाहे वो कहीं से भी आए, वन ऐसे आए, कैसे मर्जी आए, लेकिन वो एक्स एक्सिस को सिर्फ एक ही बार कट करेगी। That is all about linear polynomial. So हम नेक्स्ट करते हैं quadratic polynomial. What is quadratic quadratic polynomial? मैंने अभी आपको बताया, जिसमें जो आपकी डिग्री होती है वो टू होगी, ठीक है। अब हम एग्जांपल लें जैसे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, y is equal to x square minus three x minus four. अगर हम ये एग्जांपल लें तो यहाँ पे x की वैल्यू अगर हम जीरो पुट करें, और हम पूरा मैं इसको बताती हूँ डिटेल में आपको। अगर मैं x की वैल्यू ज़ीरो पुट कर रही हूँ तो अगर आप उसको सॉल्व करो तो यहाँ ज़ीरो ज़ीरो और y की वैल्यू आएगी माइनस फोर, ठीक है। अगर वन पुट कर रही हूँ तो अगर यहाँ वन पुट करो, one minus three that is minus two minus four that is minus six, ठीक है। अगर मैं इसकी वैल्यू टू पुट कर रही हूँ तो क्या आएगा, two square four minus six minus four that is minus six again. अगर मैं इसकी वैल्यू थ्री पुट कर रही हूँ तो क्या आएगा, nine minus nine minus four that is minus four, ठीक है। कुछ ऐसे सो ऑन करके अब कुछ वैल्यूज हम नेगेटिव क्यों ले लेते हैं, माइनस वन में यहाँ पुट करूंगी तो माइनस वन का square one minus three plus three minus four that is zero, minus two में यहाँ पुट कर रही हूँ तो आपके पास सिक्स आएगा आंसर। अगर मैं इसको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करूँ, मान लो one two three four five minus one minus two minus three minus one sorry one two three four minus one minus two minus three so on. X axis है और ये वाई एक्सिस है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक्स की वैल्यू है आपके पास माइनस टू, एक्स की वैल्यू माइनस टू है, यहाँ पे आएगी, और हमें वाई की तरफ जाना है सिक्स पे, तो यहाँ मान लो फाइव और यहाँ लो सिक्स, ये अप्रोक्सीमेट यहाँ पे आ गया आपका six, that is minus two comma six, ये फर्स्ट आपका आ गया। माइनस वन जीरो, अब माइनस वन है, एक्स एक्सिस पे जाना है माइनस वन और जीरो, यानी कि यहीं पे रहना है, आगे नहीं जाना है, माइनस वन जीरो। अब जीरो है आपकी एक्स एक्सिस, यानी कि जीरो यहाँ पे है, और माइनस फोर जाना है हमने वाई एक्सिस के अलोंग, तो माइनस फोर यहाँ होगा, माइनस फोर यहाँ आ गया आपके पास, जीरो माइनस फोर। अब है along x axis is one one, अब अलोंग वाई एक्सिस हमें जाना है माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स कहीं यहाँ होगा, माइनस फाइव माइनस सिक्स यहाँ होगा, टू टू माइनस सिक्स यहाँ पे, टू माइनस सिक्स। अब थ्री और माइनस फोर, थ्री यहाँ पे, माइनस फोर यहाँ पे, यहाँ पे, three and minus four. ठीक है, ये आपके पॉइंट्स हमने कर लिया। अब हम इनको कनेक्ट कर देंगे। सो, यहाँ पे एक और ले लो फोर, जब हम यहाँ फोर पुट करोगे एक्स की वैल्यू तो आपके पास वाई की वैल्यू जीरो आएगी। सो फोर यहाँ पे और जीरो यहाँ पे, यहाँ पे फोर और जीरो। सो अब इनको हम ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट। ये कुछ ऐसे आपका ग्राफ बना। अब इस ग्राफ ने एक्स एक्सिस को कितने टाइम्स कट किया, वन यहाँ पे, टू यहाँ। कंक्लूजन हम निकाल लेंगे कि क्वाड्रेटिक Polynomials में एक्स एक्सिस को कितने टाइम्स काट रहा है, टू टाइम्स। तो इसके जो सॉल्यूशन आएंगे आपके पास, जीरोस जो आएंगी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की, वो या तो दो होगी, दो सॉल्यूशन होंगे उसके, या तो एक होगा या तो जीरो होगा। आप चाहे किसी भी कोई भी इस टाइप का ग्राफ बना के देख लो, जैसे अगर आप ऐसे, अगर आप ऐसे हो, अगर आप यहाँ बना लो, ऐसे बना लो, ग्राफ बना लो, तो ये एक्स एक्सिस को ओनली टू टाइम ही कट करेगा। अगर ऐसे नहीं तो जैसे आप, आप, आप मैं बोल रही हूँ कि वन भी हो सकता है, तो ऐसे बना लो, तो उसमें एक टाइम ही कट किया। इससे ज़्यादा टाइम ये वाला ग्राफ आपकी एक्स एक्सिस को कट नहीं करेगा। सो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जो सॉल्यूशंस आएंगे वो या तो दो होंगे, या तो एक होगा, या तो एक भी नहीं होगा। ओके, सो हम अब एग्जांपल लेते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल का, that is x cube y is equal to x cube minus four x. आप इसके जल्दी जल्दी से बना लीजिए, आपको ये तो आते ही होंगे कि कैसे हम वैल्यूज फाइंड आउट करते हैं। अगर मान लो x जो आपके पास जीरो है, यहाँ पे जीरो जगह यहाँ जीरो हो जाएगा, y की वैल्यू जो है वो जीरो ही आएगी। हम थोड़ा नेगेटिव के भी पॉइंट्स लेंगे साथ में। अगर हम वन यहाँ पुट करते हैं तो one minus four that is minus three, one put करके। अगर टू हम यहाँ पुट कर रहे हैं x की जगह तो यहाँ पे एट माइनस एट बन जाएगा, that is zero. अगर हम माइनस वन पुट कर रहे हैं यहाँ पे, that is minus one plus four that is three. अगर हम माइनस टू यहाँ पुट कर रहे हैं तो ये आ जाएगा minus eight minus eight minus eight plus eight that is zero. अब हम जल्दी से इसके ग्राफ बना लेंगे। आपको along x axis that is one two three, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, minus one minus sorry one two three minus one minus two minus three minus one minus two minus three and so on, आपका अलॉन्ग वाई एक्सिस के अलोंग आ गई। ठीक है, सो माइनस टू है यहाँ पे एक्स अलोंग एक्स एक्सिस यहाँ आ गया, और जीरो है तो वह यहीं पे रहेगा, ये हमारा पॉइंट आ गया माइनस टू एंड जीरो। अब माइनस वन है और थ्री है, माइनस वन और अलोंग वाई एक्सिस तो यहाँ आ जाएगा आपके पास minus three, minus one sorry यहाँ नहीं आएगा, प्लस थ्री है तो यहाँ माइनस वन अकॉर्डिंग यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका पॉइंट आ रहा है that is minus one and three. Next है जीरो और जीरो, यानी कि एक पॉइंट यहाँ भी आएगा जीरो जीरो।
One and minus three, one along y axis this one and minus three, two and zero, two और ज़ीरो यहीं पे, टू कॉमा ज़ीरो। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऐसे होगी। अब हम इन पॉइंट्स को मिलाते हैं तो फर्स्ट ऑफ फर्स्ट पॉइंट ये है, सेकंड ये है, अलॉन्ग ऐसे जाएगा, फिर है ज़ीरो ज़ीरो, फिर नीचे आएगा, फिर वन और थ्री वाला पॉइंट है ये वाला यहाँ आएगा और ये जाएगा यहाँ को। कुछ ऐसा सा आपका ग्राफ बना ये वाला। तो इस ग्राफ ने आपकी एक्स एक्सिस को कितने टाइम्स कट किया, वन टू एंड थ्री। सो यहाँ से ये आपको मिल रहा है कि क्यूबिक पॉलिनोमियल में जो आपके सॉल्यूशंस आएंगे या तो थ्री आएंगे, या तो टू आएंगे, या तो वन आएगा, या तो जीरो आएगा। आपके पास इतने ऑप्शंस हैं इसमें सॉल्यूशन के लिए। आपकी जो क्यूबिक Polynomials होती हैं, जैसे यहाँ पे डिग्री थ्री है तो ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है, यहाँ पे हमने ग्राफ बना के देख लिया, ये तीन टाइम कट कर रहा है। यानी कि इन सबसे हमें ये कंक्लूजन आ रहा है कि जितने टाइम्स आपकी जो ग्राफ होगा वो आपको एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा, आके कट करेगा, उतने ही आपके सॉल्यूशंस होंगे, उतने ही आपकी जीरोस होंगी। ओके, तो अब हम स्टार्ट करते हैं exercise number 2.1। So in exercise 2.1 the first question is, बहुत इजी है जो अभी मैंने आपको डिटेल में समझाया कि कितने बार कट करेंगे उतने उसके जीरोस आएंगे। The graph of y is equal to px are given below and uh, for some polynomials px find the number of zeros. आपने इसमें number of zeros find out करनी है इन ईच केस। अब देखो यहाँ पे इसको सिंपल वे में सीधा ही आगे को, तो यहाँ पे ये एक्स एक्सिस को कट कहीं नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब इसके नो सॉल्यूशन आएगा। फर्स्ट का आंसर आएगा नो सॉल्यूशन। अब इस केस में देखो ये एक्स एक्सिस को कितने टाइम्स कट कर रहा है, ओनली वन टाइम, सो इसका सॉल्यूशन आएगा ओनली वन, वन जीरो, ठीक है। और इसमें देखो one two and three, three times ये एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है, कट कर रहा है, सो इसके जीरोस आएंगे, नंबर ऑफ जीरोस इज थ्री। इस क्वेश्चन में वन और टू टाइम्स कट कर रहा है, तो यहाँ पे आएगा आपके पास टू सॉल्यूशंस, टू जीरोस। यहाँ पे आएगा one two three four time कर रहा है, तो ये फोर इसमें आएंगे आपके पास फोर जीरोस, ठीक है। इसमें वन टू एंड थ्री, इसमें आपके पास ये कर रहा है थ्री टाइम्स, ठीक है। तो इसमें आपके पास कितने आएंगे, थ्री जीरोस। तो ये बहुत इजी था, आपने Polynomials का पूरा कॉन्सेप्ट समझ लिया। आगे हम इसके जीरोस के ऊपर और डिटेल में पढ़ेंगे, उनके sum of zeros, product of zeros, और अगले एक्सरसाइज हम कंटिन्यू करेंगे। सो अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको डेली अपडेट मिलता रहे। Thank you.